हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इस अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। Ling Chao छोटे होते दिखाया जाता जो रो भी नहीं रहा होता उसके डैड तो बेट लगा देते हैं कि अगर किसी ने इसको रुला कर दिखा दिया तो मैं उसको पैसे दूंगा, पर कोई भी ये ट्राई नहीं कर रहा होता। बल्कि इतने टाइम में शाओतू की मॉम अंदर से उसे लेकर जरूर आ जाती। जैसे शाओतू रोने लगते हैं तो Ling Chao भी रोने लगता है। ये देखकर तो Ling Chao की मॉम शाओतू को अपनी बेटी बना लेती है और इसी दिन के बाद से ये दोनों एक साथ रोते थे और हमेशा एक साथ ही चुप होते थे। यहाँ तक कि बड़े होने के बाद शाओती तो उसका खाना भी खा जाती थी और फिर जब दोनों एक साथ घूमते थे तब भी वो उसको गिरवा कर चोट लगवा देती, जिसकी वजह से वो व्हीलचेयर पर आ गया था। और उसके बाद कुछ लड़के उसको बुली करने के लिए आते हैं तो उसे बचाने के लिए वो उनकी तरफ एक स्टोन फेंकती है, जो स्टोन उन लड़कों को तो नहीं लगता बल्कि Ling Chao को जाकर लग जाता है, जिसकी वजह से अब तो वो बेड पर आ गया था व्हीलचेयर से। और डेली शाओ नीचे से खड़े होकर उसको आवाज देती थी कि आज हम खेलने चलते हैं, पर Ling Chao तो कभी भी उसको अपनी बहन नहीं बनाना चाहता था, क्योंकि हर बार बस वो अपना हुक्म चलाती थी और उसको हमेशा चोटें लगवाती थी, जिसकी वजह से Ling Chao को उसके साथ खेलना पसंद नहीं था। यहाँ तक कि बड़े होने के बाद भी वो Ling Chao को नीचे खड़े होकर आवाज देती है, पर Ling Chao तो हैंड फ्री लगा कर बैठ जाता है ताकि मुझे आवाज भी ना आए इसकी। और हमें हाई स्कूल का टाइम दिखाया जाता है जिसमें एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नेम यिंजी होता है। यिंजी जैसे ही आता है तो लड़कियां तो उसको देखकर कहने लगती है कि कितना ज्यादा हैंडसम है। यही सुन सुनकर यिंजी खुश हो रहा होता है, पर इतने में वहाँ से Ling Chao गुजरने लगता है, पर उसे लड़कियां देखकर कहती है कि जब इसने साइड में बैग ऐसे पहना होता तो ये कितना प्यारा लगता है। अब ये सुनकर तो यिंजी को जरा अच्छा नहीं लगता, तो वो भी Ling Chao के पास चला जाता, उसे मॉर्निंग कहता है, पर Ling Chao तो उसे बिल्कुल भी मुंह नहीं लगा रहा होता। तो वो उसे कहने लगता है कि एक्सक्यूज मी, आपको पता है कि मैं कौन हूँ? तो वो कहने लगता है कि मुझे नहीं पता कि आप कौन हो। तो वो उसे बताने लगता है कि जो लास्ट टाइम एक टेस्ट हुआ था ना, उसमें मेरी सेकंड पोजीशन थी जबकि तुम्हारी फर्स्ट थी, पर मेरे तुमसे बस थोड़े से मार्क्स से तो कम है। तो Ling Chao उसे कहने लगता है कि मैंने काफी ज्यादा टेस्ट दिए थे, मुझे नहीं याद कि मैंने कौन कौन से टेस्ट दिया और मेरी क्या क्या पोजीशन आई और ना ही किसी और का पता है। यह बात कहकर Ling Chao तो वहाँ से चला जाता है, पर उसके जाने के बाद कहने लगता है कि मैं तुम्हें करके दिखाऊंगा कि मैं क्या चीज हूँ और मेरी सेकंड पोजीशन क्यों आई। इतने में Ling Chao के पास शाओतो आ जाती। शाओतो को देखकर वो उसे बताने लगता है कि ये तुम्हारे क्लासमेट है ना? तो वो कहने लगती है कि हाँ, ये पागल सा मेरा ही क्लासमेट है। तो वो कहने लगता है कि ये एक नहीं बल्कि तुम्हारी तो पूरी क्लास ही ऐसे लोगों से भरी हुई है। शाओतो तो अपनी क्लास में पहुंच चुकी थी और दूसरी तरफ Ling Chao की क्लास दिखाई जाती है जिसमें मैम पूछती है कि Ling Chao कहाँ पर है, पर Ling Chao से पहले एक लड़की की एंट्री होती है जिसका नेम जियांग होता है। अब जियांग को तो देखकर जायसी देखते कर देखता ही रह जाता है। इसी में पीछे से Ling Chao जियांग से कहने लगता है कि क्या तुम थोड़ा जल्दी चल सकती हो? तो वो जल्दी जल्दी चलकर अपनी जगह पर आकर बैठ जाती है। Ling Chao भी अपनी जगह पर आकर बैठ जाता है। दूसरी तरफ शाओतो की क्लास दिखाई जाती है जिसमें क्लास मॉनिटर सेलेक्ट करना होता है। तो सर कहते हैं कि पहले दो रोल नंबर जो हैं उनमें से पहले एक आकर अपनी स्पीच दे ताकि बच्चे सब वोटिंग करने में डिसाइड करें कि कौन किसको वोट करेगा। अब सबसे पहले यिंजी आता है और यिंजी आकर इतनी ज्यादा बातें करने लगता है, इतना बोलने लगता है कि हाफ टाइम तो वही खा जाता है। और उसके बाद दूसरे रोल नंबर की बारी आती है, पर बाकी सब तो पहले से काफी थक चुके थे, इसलिए वो सोचे होते कि पता नहीं ये कितना लंबा बोलेगा, पर वो आते साथ सिर्फ छोटी सी बात करके वहाँ से चला जाता है। ये देखकर तो सभी खुश हो जाते हैं कि उसकी तरह इतना लंबा बोल कर नहीं गया। और Ling Chao की क्लास दिखाई जाती है जिसमें जो न्यू लड़की जियांग आई थी वो क्लास फेलो जाए को एक पेज पर कुछ लिखकर भेजती है।
जाए तो बहुत खुशी खुशी पढ़ रहा होता है कि इसने क्या लिखा होगा, क्योंकि उसको तो पहले नजर में ये अच्छी लग गई थी। वो जब पढ़ता है तो उसमें लिखा होता है कि क्या तुम भाई की सफाई वगैरह चेक करने के लिए नहीं जाओगे, क्योंकि मैं जाना चाहती हूँ। तो वो तो फौरन से मान जाता है कि हाँ ठीक है, और लिंग को भी कह देता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा क्योंकि लिंग ही जाने वाला था। और यहाँ शाओतो की क्लास में सर पर्ची वगैरह निकालने लगते हैं बच्चों को बुलवा बुलवा कर, जिसका नंबर निकलेगा वही आज स्कूल की सफाई करने वाला था, जिसमें सबसे थर्ड लास्ट रोल नंबर का भी नाम निकलता है। तो सभी क्लास उस पर हंस रही होती है और जब वो एक पर्ची निकालने के लिए जाता है तो उसमें थर्टी रोल नंबर निकलता है। अब शाओतो तो इस पर भी काफी हंस रही होती है, पर उसे तो बाद में पता लगता है कि थर्टी रोल नंबर तो मेरा ही है और वैसे उसके दांत वापस अंदर चले जाते हैं। अब शाओतो जब सबके साथ मिलकर सफाई वगैरह कर ही रही होती है तो हाशु कहने लगती है कि फ्रेंड्स इतनी अच्छी होती हैं कि काम वगैरह करती है, पर एक तुम फ्रेंड हो जो मेरी हेल्प ही नहीं कर रही। तो शाओतो कहने लगती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करना चाहती हूँ, पर क्या करूँ, मैं मजबूर हूँ, मैंने यहाँ का काम भी तो करना है और मैं वहाँ तुम्हारे लिए ऑफिस में तुम्हारा मोबाइल लेने के लिए तो नहीं जाऊंगी ना। अब ये सुनकर हाशिंग तो उसको इमोशनल ब्लैकमेल करने लगती है। अब शाओतो तो उसकी ये बातें सुनने के बाद कह देती है कि हाँ ठीक है, मैं चली जाऊंगी तुम्हारा मोबाइल लेने के लिए चोरी चोरी। वो उससे इतना ज्यादा खुश हो जाती है। और दूसरी तरफ लिन चाओ दिखाया जाता है जो जियांग के साथ आ रहा होता है, हर जगह को अच्छे से देख रहा होता है। तभी वो शाओतो के पास भी पहुंच जाता है। शाओतो भी कहने लगती कि हाँ हाँ देख लो, मैंने काफी अच्छे से साफ किया है। पर वो देखने के बाद कहता है कि गंद तो नीचे पड़ा हुआ है। पर जियांग कहती है कि ये तो लीव्स वगैरह है, ये थोड़ी ना गंद हुआ। तो वो कहने लगता है कि हाँ मैं मजाक कर रहा था, पर ये मजाक मैं कर सकता हूँ, पर जो ट्री के ऊपर एक शॉपर लटक रहा है उसका क्या। अब ये देखकर तो शाओतो जाकर उतारने लगती है, पर हाइट इतनी छोटी होने की वजह से उसे उतारा नहीं जा रहा होता। तो वो भी सोच रही थी कि अब मैं दरख्त पर चढ़कर उतारूंगी, पर लिंग चाओ उसे मना करने लगता है कि नहीं चढ़ो गिर जाओगी, पर वो नहीं रुकती और कहने लगती है कि मैंने कराटे सीखे हुए हैं, मैं कुछ भी कर सकती हूँ। पर जैसे उतारने के बाद नीचे आने लगती है तो उसका वहाँ से पाँव फिसल जाता है, जिसकी वजह से उसका ट्राउजर भी साइड से फट जाता है, पर उसको इस बात का पता नहीं होता। पर जैसे उठकर अपने आप को साफ करने लगती तभी वो साइड से फटा हुआ देख लेती है तो अपना मुंह छुपाने लगती है। ये देखकर लिंग चाओ जल्दी से अपनी जैकेट उतार कर उसको बांध देता है। बाकी सब में जियांग भी देख रही होती है कि लिंग चाओ किस तरह इसकी प्रोटेक्ट कर रहा है, जबकि जियांग लिंग चाओ को लाइक करती थी। और शाओतो जो घर पर आने के बाद भी साफ सफाई का अच्छे से ख्याल रख रही होती है, यहाँ तक कि अपनी माम की भी हेल्प करवाने लगती है। तो माम ने उसे आलू छीलने को दिया था, पर वो इतना छीलती है कि आलू ही थोड़ा सा बचता है, जिसे देखने के बाद तो उसकी मॉम तो उसे किचन से निकाल देती है। अब बाहर जाने के बाद वो अपने डैड को भी ठीक से बैठने नहीं देती, वहाँ के भी नीचे से सफाई कर रही होती है। अब ये देखकर उसके डैड भी घर से उसको बाहर निकाल देते हैं। अब घर से निकलने के बाद शाओतो तो लिंग चाओ के घर पर खाना खाने के लिए बैठी होती है। वहाँ पर लिंग चाओ बातों बातों में अपनी मॉम को बता देता है कि इसलिए स्कूल में सफाई का काम मिल चुका है। पर लिंग चाओ की मॉम तो शाओतो को कुछ भी नहीं कहती, बल्कि उसे तो अप्रिशिएट कर रही होती है। इसी में लिंग चाओ उसे कहने लगता है कि तुमसे तीस लोगों का काम तो ठीक से होता नहीं, तो वो कहने लगती है कि अभी तीस लोग हुए नहीं, बल्कि तुम्हारे घर को मिलाकर तीस करती हूँ।
उसके रूम को अच्छे से जाकर चेक करने लगती है कि कहीं पर डस्ट तो नहीं। उसके रूम को देखते देखते उसके बेड के नीचे भी पहुंच जाते हो, कहने लगती है कि तुम इंसान भी हो या नहीं, तुम्हारे तो बेड के नीचे भी कोई गंद नहीं है। अब इसके बाद शाओ तो नीचे से उसका एक बॉक्स उठाकर ऊपर ले आती हो, कहने लगती है कि ये वही वाला बॉक्स है ना जिसमें हम बचपन में अपने टॉयज वगैरह रखते थे। अब लिंग चाओ उसे रोकना चाह रहा होता है खोलने से, पर कहने लगता है कि हाँ ये वही है। तो वो पूछने लगती है कि इसके अंदर क्या है, तो वो कहने लगता है कि वही टॉयज। तो वो कहती है कि क्या इसका पासवर्ड वही है जो पहले था? तो वो कहता है कि नहीं मैंने चेंज कर दिया और मुझे याद भी नहीं। पर शाओ तो उसको इस तरह फील करवाती है कि मैंने यकीन कर लिया, पर वो उस बॉक्स को ओपन कर लेती है और जैसे ही ओपन करती है तो देखती है कि उसमें सीडीज वगैरह पड़ी हैं। अब ये देखकर तो लिंग चाओ उसकी आंखों पर भी हाथ रख देता है और जैसे ही वो लिंग चाओ की मॉम को आवाज देती है तो वो उसके मुंह पर भी हाथ रख देता है। पर इतने में लिंग चाओ की मॉम आ जाती है, पर उन दोनों को आपस में लड़ते देखकर वैसे छोड़कर चली जाती है। अब लिंग चाओ उसे रोकने लगता है कि किसी को नहीं बताना, ये मेरी नहीं है बल्कि मेरे एक फ्रेंड की है, उसने तो मेरे पास रखवाई थी। पर जब शाओ तो नहीं मारी होती तो वो उसे कहने लगता है कि तुम मुझसे क्या चाहती हो। और वैसे ही नेक्स्ट डे दिखाया जाता है कि शाओ तो अपनी क्लास के एंड होने के बाद जब सब टीचर्स मीटिंग रूम में जाने वाले थे तो वो भी लिंग चाओ के क्लासरूम के बाहर पहुंच जाते और उसको सीटी का इशारा देकर बाहर बुला लेती है। अब वो भी इस इशारे के बाद तो बाहर पहुंच जाता है, पर वो दोनों छुपके छुपके देख रहे होते हैं कि टीचर्स चले गए या नहीं। पर दो साथ जो जा रहे होते हैं उनको जाते देखकर खुशी खुशी शाओ तो जाने लगते हैं, पर उसे चुप करवा कर एक जगह पर लिंग चाओ बचा लेता है उसको पकड़े जाने से। दोनों छुपते हुए नीचे जाने लगते हैं और नीचे पहुंचने के बाद काफी स्वैग से चलते हुए ऑफिस की तरफ जाते हैं, पर ऑफिस की तरफ नहीं बल्कि उसकी बैक साइड पर आते हैं। बैक साइड से पहले तो लिन चाओ अंदर चला जाता है, फिर शाओ भी उसके पीछे अंदर आ जाती है और दोनों अंदर आने के बाद जल्दी से सर के टेबल से मोबाइल ढूंढने लगते हैं, पर उन्हें मोबाइल तो नहीं मिल रहा होता। इतने में स्टाफ रूम का डोर नॉक होता है, जिसको देखकर दोनों तो चुप करके बैठ जाते हैं। वो डोर नॉक करने वाला कोई और नहीं बल्कि यिंजी होता है। यिंजी को देखकर जल्दी से शाओ उसको अपने पास पकड़ कर ले आते हैं और दोनों फिर से मोबाइल ढूंढना स्टार्ट हो जाते हैं। पर असल में पता लगता है कि वो सर तो बिल्कुल पीछे ही उनके सोए हुए थे। वो उठकर देखते हैं कि यहाँ पर ये शोर क्यों हो रहा है। जब उठकर देखते हैं कि ये तो शाओतो है जो मोबाइल लेने के लिए आई हुई है, तो वो भी उनके पीछे जाकर खड़े हो जाते हैं। और जैसे ही शाओतो का मोबाइल मिल जाता है तो वो तो खुश हो रही होती है, पर जैसे ही सर की आवाज सुनते हैं तीनों तो वो तीनों ही डर जाते हैं। फिर लिंग चाओ तो वहाँ से ये कहकर चला जाता है कि भाई मुझे ये पैसे गिरे हुए मिले थे, मैं तो ये देने के लिए आया था। अब सर उसको तो भेज देते हैं, बाकी दोनों देख रहे होते हैं कि ये देखो कैसे झूठ बोल कर चला गया। और ये दोनों भी जब जाने लगते हैं तो सर इन्हें रोक लेते हैं और फिर बाहर इन्हें पनिशमेंट दी होती है। अब इनको जब पनिशमेंट दी होती है तो पीछे से एक मैम को आते हुए देखते हैं। ये देखकर वो अच्छे से उन्हें डांटने लगते हैं कि तुम लोगों को पता नहीं है कि मोबाइल स्कूल में लाना मना है। तो वो मिस इन्हें ऐसे देखकर कहने लगती है कि क्या हुआ, तो बताते हैं कि ये बच्चे स्कूल में मोबाइल लेकर आए थे और मैंने इन्हें अपने ऑफिस से मोबाइल उठाते हुए देख लिया। तो वो तो मिस इन्हें कहने लगती है कि आप क्या ठीक हो गए, तो वो कहने लगते हैं कि हाँ थोड़ा सा ठीक हो गया हूँ। तो वो कहती है कि अच्छा आपको बच्चों को पनिशमेंट देने का टाइम मिल गया पर दूसरे कामों के लिए आप बीमार हो जाते हैं। अब वो तो ये बातें सुनाकर चली जाती है, पर उनकी बातों पर यिंजी की हंसी निकल जाती है, जिस पर सर उन्हें फिर से अपने पास लाकर डांटने लगते हैं। अब यहाँ पर यिंजी तो कह देता है कि मैं तो आपको कंपटीशन का फॉर्म सबमिट करवाने के लिए आया था। अब सर उसकी बात पर यकीन कर लेते हैं और उसको वहाँ से भेज देते हैं और शाओतो की ऐसे लिखने वाली पनिशमेंट को डबल कर देते हैं। अब घर पर आने के बाद शाओतो ने पूरे घर पर गंद फैलाया होता है। उसके मॉम डैड जब आते हैं तो डैड तो कुछ नहीं कहते, बल्कि उसकी मॉम उसको डांटने लगते हैं, कहने लगती है कि अभी की अभी यहाँ की सफाई करो। ये सुनते साथ शाओतू हर चीज को उसकी जगह पर रखने लगती है और फिर जो फ्रूट शाओतू की मॉम ने लिंग चाओ की तरफ भेजना होता है वो आकर लिंग चाओ को देती है और कहने लगती है कि आपका पार्सल डिलीवर हो चुका है, मैं जा रही हूँ। तो लिंग चाओ से कहने लगता है कि तुमने क्या मुझे कुछ कहना नहीं? तो वो कहने लगती है कि अच्छा अगर इतने प्यार से पूछा है तो मैं तो कुछ कहना चाहती हूँ। तो वो कह देते हैं कि तुमने जब अपना प्रॉमिस ही नहीं पूरा किया तो मैं अपना सीडी वाला प्रॉमिस भी नहीं पूरा करूंगी, मैं भी अब पूरी दुनिया को बता दूंगी कि तुम्हारे पास ऐसी सीडीज हैं और तुम किसी बाहर की लड़की को डेट कर रहे हो। अब इस बात के बाद लिंग चाओ उसको मोबाइल दिखाते हुए कहने लगता है कि क्या अब भी दुनिया को बताओगी? तो शाओ तो उससे मोबाइल लेने लगती है पर वो उसको नहीं दे रहा होता, बल्कि उसे कहने लगता है कि पहले मेरी बात मानो और बताओ कि तुम दुनिया को क्या बताओगी। तो वो कहती है कि कुछ भी नहीं, बल्कि मैं तो कहूंगी thank you. तो वो उसको वहां से सेब छीलने के लिए भेज देता है और हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि लिन चाओ किस तरह जाकर मोबाइल लेकर आया था। उसे जाकर मिस से कहा कि मेरा मोबाइल गुम गया है। तो मिस कहने लगती कि क्या तुम स्कूल में मोबाइल लेकर आए? तो वो कहने लगता है कि मिस सॉरी, नेक्स्ट टाइम नहीं लेकर आऊंगा, मेरा मोबाइल दे दे। और वो हाउसिंग का मोबाइल मांगता है। तो मैम कहने लगती है कि तुम क्या लड़कियों वाले कवर लगाने लग गए हो? तो वो कहते हैं कि मैम मुझे अच्छे लगते हैं। मैम तो परेशान सी हो जाती है कि लड़का होकर लड़कियों वाले कवर। पर जैसे ही लिन चाओ वहाँ से जाने लगता है तो मैम कहती है कि मोबाइल का पासवर्ड क्या है वो बताओ। लिन चाओ तो सोच में डल जाता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।